तो अब मुझे यहाँ पे स्ट्रिंग डिक्लेयर करना आपको बताना है। तो जैसे कि स्ट्रिंग है मेरी एस नाम की, तो मैं इसको कैसे डिक्लेयर करूँगा कि मैं यहाँ पे लिख दूँ कोई भी स्ट्रिंग, जैसे कि हेलो, ठीक है। अब मैं अगर इसको एंटर करूँगा, फिर मैं पूछूंगा कि इसका टाइप क्या है इसका, तो पता चलेगा ये स्ट्रिंग टाइप का है। तो हमारा पहला टॉपिक क्या है, एक्सेसिंग सिंगल कैरेक्टर्स। तो कैरेक्टर्स को कैसे एक्सेस करते हैं, जैसे हमारी यही वाली स्ट्रिंग है, तो एक्सेस करना मतलब इंडेक्सिंग। इंडेक्सिंग से हम लोग क्या करते हैं, स्ट्रिंग में कैरेक्टर्स को एक्सेस करते हैं। तो ये है 0 नंबर पे, ये है फर्स्ट इंडेक्स, ये सेकेंड, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये स्पेस है फिफ्थ, 6, 7, 8, 9 एंड 10। ठीक है, इसमें टोटल कितने कैरेक्टर्स हैं, 11 कैरेक्टर्स हैं। तो अगर मुझे मान लो यहाँ पे ओ चाहिए तो मैं इसके लिए क्या लिखूंगा, 0 1 2 3 एंड 4। तो मैं बोलूँगा कि स्ट्रिंग के फोर्थ इंडेक्स पे जो वैल्यू पड़ी वो मुझे दे दो। तो इसने क्या मुझे दे दिया, ओ। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, एक्सेस करते हैं, ठीक है। बाकी मैंने सब स्ट्रिंग के बारे में आपको बता रखा है इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में, मैंने निगेटिव इंडेक्सिंग के बारे में भी बता रखा है। चलिए इसका एग्जांपल दे देते हैं कि जैसे कि यहाँ पे मुझे डी चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, एस का -1, एस वाली स्ट्रिंग में -1 इंडेक्स पे जो पड़ा है मुझे वो लाओ। तो जब भी हमें आखिरी वाला चाहिए होता है तो उसके लिए -1 लिखेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, डी। अब हम सेम चीज़ यहाँ पे लिखते हैं और इस बार हमें क्या चाहिए, एल चाहिए, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, -2, तो हमें एल मिल जाएगा। तो इस तरह से हमारी निगेटिव इंडेक्सिंग होती है, ठीक है। लेंथ के बारे में हम लोगों ने बात करी थी, len function होता है। कॉन्कैटेनेशन, स्ट्रिंग को हम लोग जोड़ सकते हैं, कॉन्कैटेनेट कर सकते हैं, स्ट्रिंग को रिपीट कर सकते हैं, मतलब रिपीटिशन मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। कैसे मेरी स्ट्रिंग है एस, तो अब मैं इसको दो बार लिखना चाहता हूँ, हेलो वर्ल्ड हेलो वर्ल्ड, तो मैं यहाँ क्या लिखूंगा, एस इंटू 2। तो अब यहाँ पे देखो हेलो वर्ल्ड और हेलो वर्ल्ड, एक ये हेलो वर्ल्ड आ गया और दूसरा ये हेलो वर्ल्ड आ गया। तो स्ट्रिंग को हम लोग रिपीट कर सकते हैं, ठीक है। स्ट्रिंग का सब स्ट्रिंग टेस्ट होता है। अब इसको मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, जैसे मेरी ये स्ट्रिंग थी, ठीक है। अब मैं यहाँ पूछना चाहूँ इससे हेलो, तो मैं पूछना चाहूँ कि यहाँ हेलो इन एस, क्या हेलो जो है, हेलो नाम की सब स्ट्रिंग क्या एस में है? तो यहाँ पे देखिए एस में हेलो वर्ल्ड लिखा है, तो आंसर क्या आना चाहिए, ट्रू। तो आंसर आ रहा है ट्रू। तो ये था वहाँ पे सब स्ट्रिंग टेस्टिंग का। अब सब स्ट्रिंग के बारे में इतनी बात हो ही रही है तो चलो वो भी बता ही देते हैं। जैसे कि मुझे सब स्ट्रिंग चाहिए, इससे मुझे हेलो निकालना है, तो इस स्ट्रिंग से अगर मुझे कोई पार्ट निकालना हो उसे कहते हैं सब स्ट्रिंग। अब मुझे हेलो निकालना है तो मैं क्या बोलूँगा, 0 से चालू करो, फिर 1 2 3 4 4, 0 से लेकर 4 तक के कैरेक्टर चाहिए, तो मैं यहाँ क्या बोलूँगा, एस का 0 से चालू करो, then 4 तक के चाहिए। अब 4 तो लिखेंगे नहीं क्योंकि एक ज़्यादा लिखना पड़ता है हमेशा, 5 तब जाके 4 तक चलेगा। तो मुझे क्या मिल जाएगा, हेलो। तो इस तरह से हम लोग सब स्ट्रिंग निकाल लेते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम लोग अपने स्ट्रिंग के बिल्ट इन फंक्शंस के बारे में। तो सबसे पहला फंक्शन है यहाँ पे काउंट फंक्शन। तो काउंट फंक्शन नाम से पता चल रहा है, और हमने इससे पहले जितने भी डेटा स्ट्रक्चर पढ़े थे, लिस्ट, टपल, डिक्शनरी, उसमें हम लोगों ने काउंट फंक्शन का यूज़ करा हुआ था। तो मान लो कि हमने यहाँ पे ये स्ट्रिंग अपनी दोबारा यहाँ पे ले ली। अब मैं चाहता हूँ कि मैं काउंट करना चाहता हूँ किसी भी वर्ड का अकरेंस, जैसे कि इस स्ट्रिंग में हेलो वर्ल्ड लिखा है, ठीक है। और मैं पता करना चाहता हूँ कि एल कितनी बार आया है, तो यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा, काउंट एल। अब काउंट एल, वो भी काउंट किस में करना है, एस में, तो क्या लिख देंगे एस डॉट काउंट एल, ठीक है। अब मैं इसको रन करूंगा तो आंसर क्या आ जाएगा, 3, मतलब एल जो है वो इस पूरी स्ट्रिंग में 3 बार आया है। तो काउंट फंक्शन का काम होता है कि कोई कैरेक्टर इनपुट लेता है, ठीक है, इसके बाद वो चेक करता है वो कैरेक्टर हमारी स्ट्रिंग में कितनी बार आया है, ठीक है। तो यहाँ से क्या पता चल रहा है, 3 बार आया है। फिर आता है हमारा len function. तो len function के बारे में भी हम सभी जानते हैं कि जैसे मुझे पता करना हो कि मेरी स्ट्रिंग में टोटल कितने कैरेक्टर्स हैं, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, len function, तो बता देगा 11 कैरेक्टर हैं। अब अच्छी बात यहाँ पे ये है कि len function क्या करता है, ये जो स्पेस है इसको भी रिकॉग्नाइज करता है, इसको भी काउंट कर लेता है, ठीक है। फिर आता है हमारा मैक्स फंक्शन। तो अब आप सोच रहे होगे कि मैक्स मिन तो हम लोगों ने लिस्ट में पढ़ा था, टपल से पढ़ा था, तो मैक्स मिन का इसमें क्या काम है। तो मैक्स क्या करता था कि उस लिस्ट में जो सबसे बड़ा नंबर होता था उसको निकाल के दे देता था, ठीक है। तो अब यहाँ पे तो कोई नंबर है नहीं, यहाँ पे तो कैरेक्टर्स हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। जो कैरेक्टर सबसे बड़ा होगा A B C D F G Z तक पढ़ा ही हुआ है, तो जो कैरेक्टर सबसे बाद में आएगा, कहने का मतलब है कि जो इनमें सबसे बड़ा कैरेक्टर होगा वो हमें रिटर्न कर देगा। तो अगर मैं मैक्स एस लिखता हूँ तो जो डब्ल्यू है इसमें देखो हेलो वर्ल्ड में जो डब्ल्यू है वो जो है सबसे बड़ा है। अब लॉजिकली देखा जाए तो सबसे बड़ा डब्ल्यू ही है यहाँ पे, ठीक है। तो मैक्स फंक्शन स्ट्रिंग में क्या देता है, सबसे बड़ा अल्फाबेट देता है हमें। तो यहाँ से हमारा मैक्स फंक्शन हो गया। Then हमारा आता है मिन फंक्शन। तो मिन फंक्शन अब ये भी हम लोग को पता है, लिस्ट में मिन फंक्शन क्या कहता था कि पूरी लिस्ट में जो सबसे छोटी वैल्यू थी, सबसे मिनिमम वैल्यू थी, हमें वो दे देता था। अब स्ट्रिंग में मिन का काम क्या होगा, जो सबसे छोटा अल्फाबेट होगा। तो देख लेते हैं, तो यहाँ सबसे छोटा अल्फाबेट स्पेस है। अब एक चीज याद रखनी है, प्रोग्रामिंग में अल्फाबेट सीधा ए से जेड तक नहीं होते, ठीक है। अल्फाबेट्स में क्या आता है, हर चीज आती है, आपका ए से लेकर जेड तक आता है, आपके स्पेसेस आते हैं, आपका अंडर स्कोर आता है, आपके जितने और अदर सिंबल हैं वो सब आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस स्ट्रिंग में सबसे मिनिमम क्या है, ये है। अब मैं यहाँ पे क्या करना चाहूँ, मैं इसको अगर आपको दिखाना चाहूँ कि सिर्फ अल्फाबेट में काम कर रहा है कि नहीं, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से स्पेस हटा देता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ मिन एस, तो हमें क्या आंसर देगा, ये डी। तो यहाँ पे जो डी है वो सबसे छोटा है, ठीक है। तो अब आते हैं कैपिटलाइज फंक्शन में। कैपिटलाइज फंक्शन क्या करता है कि हमारी जो स्ट्रिंग होती है उसमें जो पहला वर्ड होगा उसका पहला लेटर कैपिटल कर देता है, ठीक है। तो अभी तो ये हमारा दूसरी स्ट्रिंग लिखी हुई है, हम लोग यहाँ क्या करते हैं, एक स्ट्रिंग बनाते हैं दूसरी सी। अब मैं चाहता हूँ आदर्श का ए कैपिटल हो जाए। एक तरीका तो ये है कि मैं स्पेशली यहाँ बोलूँ कि एस के 0 में क्या करो, इक्वल कैपिटल ए, तो इस तरह से करेंगे तो हो जाएगा, मगर मुझे इस तरह से नहीं करना है, मुझे फंक्शन यूज करना है। तो मैं क्या लिखूंगा, एस डॉट कैपिटलाइज, एस में जाओ और कैपिटलाइज कर दो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आदर्श का ए कैपिटल हो गया, ठीक है। तो कैपिटलाइज फंक्शन का काम क्या होता है, ये क्या करता है कि हमारी स्ट्रिंग में जो सबसे पहला पहला कैरेक्टर होता है उसे उठा के कैपिटल कर देगा। अब इसका एक और एग्जांपल देखो यहाँ पे, जैसे मैंने लिखा है 1 2 3 then आदर्श, ठीक है।
तो अब इसको हम कैपिटल करके देखें तो कुछ लोग क्या यहाँ पे क्या लिखेंगे, ऐसे केस में कैपिटलाइज करने का यूज़ करेंगे, फिर वो सोचेंगे क्या वन को भी कैपिटल कर सकते हैं, तो वन का कैपिटल कुछ होता नहीं है। तो इसका आंसर देख लेते हैं। तो इसमें जो है कोई दिक्कत नहीं होगी, इसमें कुछ भी चेंज नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि वन क्या है, एक न्यूमेरिक डेटा है, एक नंबर है, ठीक है, और जो नंबर होता है उसका कोई कैपिटल होता ही नहीं है। तो अब यहाँ पे अगर आदर्श लिखा होता तो ए जो है, देखो यहाँ पे आदर्श लिखा था तो ए जो है वो कैपिटल बन के आ गया, मगर welcome का डब्ल्यू कैपिटल नहीं हुआ है। तो कैपिटलाइज क्या करता है, सबसे पहला अल्फाबेट, ठीक है, उसको कैपिटल करेगा। तो ये तो था हमारा कैपिटलाइज। फिर आता है हमारा टाइटल। तो टाइटल तो आप लोगों ने देखे होंगे, बहुत सारे टाइटल होते हैं, मूवीज का टाइटल हो गया आपके, ठीक है, आप किसी आर्ट वर्क में गए तो वहाँ पे आपको टाइटल मिलते हैं, आपके एनुअल फेस्ट में आपको टाइटल्स मिलते हैं। तो वो सारे टाइटल क्या होते हैं, आपने देखा होगा कभी कुछ लिखा होता है तो उसका सबसे पहला जो लेटर होता है वो होता है कैपिटल। जैसे कि मान लो कि मैं यहाँ पे इस वाली स्ट्रिंग को दोबारा से यहाँ कॉपी करता हूँ, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो है स्ट्रिंग एक टाइटल बन जाए। तो टाइटल बनने का मतलब क्या है कि इसमें ए कैपिटल हो जाए और यहाँ डब्ल्यू कैपिटल हो जाए। टाइटल का मतलब सिर्फ यही होता है जितने भी वर्ड होते हैं उनकी शुरुआत कैपिटल लेटर से होनी चाहिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, एस डॉट टाइटल। तो देखो यहाँ पे आदर्श का ए कैपिटल हो गया और welcome का डब्ल्यू कैपिटल हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे एक डिफरेंस पूछा जाता है कि कैपिटलाइज और टाइटल में क्या डिफरेंस है। तो कैपिटलाइज क्या करता है, पहला कैरेक्टर जो है वो कैपिटल करता है। इसके बाद टाइटल क्या करता है, वो हर एक वर्ड में जो सबसे पहला कैरेक्टर होता है उसे uppercase में कर देता है, ठीक है। uppercase lowercase तो पता ही होगा ना, uppercase मतलब कैपिटल ए से लेके कैपिटल जेड, lowercase का मतलब स्मॉल ए से लेके स्मॉल जेड वाली, ठीक है। तो ये तो काम था मेरा टाइटल का। फिर आता है हमारा लोअर। अब लोअर के बारे में बात करते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ पे क्या करते हैं, इस स्ट्रिंग को लेते हैं जिसमें सब कुछ कैपिटल लिखा हुआ है, ठीक है, uppercase में लिखा हुआ है। अब मुझे क्या करना है, इस पूरी स्ट्रिंग को मुझे lowercase में बदलना है। तो मैं क्या लिखूंगा, एस डॉट लोअर, एस को जो है lowercase में बदल दो। तो देखो जो हमारा हेलो वर्ल्ड था अब वो कैसा हो गया, सब कुछ स्मॉल लेटर्स में हो गया, ठीक है। अब इसका जस्ट उल्टा होता है अपर। तो अपर क्या होता है, अब इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अपर के लिए मुझे क्या करना होगा, ये वाली स्ट्रिंग मैं कॉपी कर लेता हूँ जब सब कुछ स्मॉल लिखा हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, एस डॉट अपर। तो एस को क्या कर दो, uppercase में कर दो। देखो जो भी लिखा हुआ था वो किस में बदल गया, सब कैपिटल में आ गया। तो यहाँ पे uppercase और lowercase कहाँ काम आते हैं, जब भी हमें स्ट्रिंग को कैपिटल करना हो, सारे लेटर्स उसके कैपिटल करने हो, या फिर हमें स्ट्रिंग के सारे लेटर स्मॉल करने हो, तो वहाँ पे हमारा क्या काम आता है, लोअर एंड अपर। तो हमारा ये हो गया। फिर हम लोग का आता है इस टाइटल। अब मैं पता करना चाहता हूँ कि ये जो हमारी स्ट्रिंग है टाइटल है कि नहीं, ठीक है। टाइटल बनाना नहीं है, टाइटल है कि नहीं ये पता करना है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, ए जो है क्या इस टाइटल, क्या ए इस टाइटल क्वेश्चन मार्क, क्या ए टाइटल है, तो ऐसे मैंने लिख दिया। अब यहाँ पे पता चल जाएगा कि क्या है, ट्रू। अब ट्रू क्यों आ रहा है, क्योंकि देखो यहाँ पे हर एक वर्ड का जो पहला लेटर है वो कैपिटल है, ए कैपिटल है एंड डब्ल्यू कैपिटल है। इसका मतलब क्या है कि ए डॉट इस टाइटल जो है वो क्या करता है, बुलियन आंसर देता है, हमें बुलियन वैल्यू का रिजल्ट देता है। फिर आता है हमारा is upper. तो इस अपर के लिए हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। अब मैं पता करना चाहता हूँ कि ये क्या अपर केस में है, तो अपर केस में करने के लिए मैं आप पूछूंगा इस अपर, क्या मेरी जो ए नाम की स्ट्रिंग है वो क्या अपर केस में है, तो ये क्या आंसर देगा, फॉल्स। फॉल्स क्यों देगा, क्योंकि यहाँ पे आदर्श में देखो ए कैपिटल है मगर बाकी सब तो स्मॉल है, तो की अपर केस में होने के लिए सबको कैपिटल होना चाहिए। तो अब मैं अगर ए को अपर केस में करना चाहूँ तो मैं यहाँ क्या लिखूंगा, यहाँ पे लिख दूंगा मैं a is equal to a dot upper, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि मेरी जो ए में स्ट्रिंग पड़ी है वो क्या हो जाएगी, अपर केस में हो जाएगी। फिर अब मैं इससे पूछूं, अब मैं ए प्रिंट करके देख लेता हूँ, ठीक है। अब मैं इससे पूछूं कि ए डॉट is upper, क्या अब ए जो है वो अपर केस है, तो आंसर क्या देगा, ट्रू, बिल्कुल है, क्योंकि हमने क्या कर दिया, उसको अपर केस में बदल दिया, ठीक है। देखो यहाँ पे बदला और यहाँ पे पूछ लिया कि अपर केस है कि नहीं, ठीक है। फिर आता है हमारा इस लोअर। अब इस लोअर फंक्शन बिल्कुल सेम उसी तरह काम आएगा, जैसे कि अभी मान लो कि हमारी ए में क्या पड़ा हुआ है, आदर्श पड़ा हुआ है। तो अभी हम लोग इसको क्या करते हैं, कॉपी करते हैं और यहाँ पे लिखते हैं ये, ठीक है। अब मैं पता करना चाहता हूँ क्या ये लोअर केस है, तो मैं क्या लिखूंगा, ए डॉट is lower. तो जो ए में जो स्ट्रिंग है वो क्या लोअर केस में है, तो यहाँ पता कर लेते हैं, यहाँ तो फॉल्स आएगा क्योंकि यहाँ पे ये जो है अपर केस में है, ठीक है। अब मान लो कि हम यहाँ पे एक स्ट्रिंग लिखते हैं, ये सब स्मॉल में लिखा हुआ है, ठीक है। फिर मैं यहाँ पूछता हूँ अब बताओ कि क्या लोअर केस में है, तो आंसर क्या देगा, ट्रू, क्योंकि मैंने यहाँ पे देखो जितने भी स्ट्रिंग लिखी हुई, जितने कैरेक्टर्स लिखे हैं सारे क्या हैं, लोअर केस में है, ठीक है। फिर आता है इस अल्फा। तो इस अल्फा का मतलब क्या होता है, अल्फाबेट है कि नहीं ये चेक करेगा। तो जैसे मेरे ए में HD, जैसे मेरा ये लिखा हुआ है, ठीक है। अब मैं पता करना चाहता हूँ क्या ये अल्फाबेट लिखा है, तो मैं क्या लिखूँ, ए डॉट अल्फा। अब अल्फा से पहले यहाँ मुझे इस लगाना पड़ेगा, क्या अल्फाबेट लिखा हुआ है ये, तो ये क्या देगा, ट्रू देगा, क्योंकि ये सब क्या है, अल्फाबेट का पार्ट है। और जहाँ मैंने इसमें क्या कर दिया, नंबर्स डाल दिए, मैंने क्या लिखा 1 2 3 4 5 and capital A and small a। तो अब मैं इसको रन करूंगा और फिर मैं इसे पूछूंगा क्या ये अल्फा है, ये अल्फाबेट है, तो ये बोल देगा फॉल्स, क्योंकि यहाँ पे हमने क्या यूज कर लिया, नंबर यूज कर लिया। अब नंबर जो है वो तो डिजिट्स होती हैं, तो ये तो होगा नहीं हमारा अल्फा। तो यहाँ पे वही बात हो गई कि जो इस अल्फा चेक करता है वो क्या चेक करता है कि हमारी स्ट्रिंग में सारे अल्फाबेट हैं कि नहीं। अगर उनमें से एक भी हमारा नंबर या फिर जो अल्फाबेट नहीं होता वो हुआ तो क्या दे देगा, फॉल्स दे देगा। फिर आता है हमारा इस एल नम। अब इस एल नम कहाँ काम आता है, जैसे कि मान लो हमारे पास यहाँ पे स्ट्रिंग है, अब मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या ये अल्फा न्यूमेरिक है, अल्फा न्यूमेरिक, एल का मतलब अल्फा, न्यूमेरिक का मतलब 1 2 3 4। तो इस एल नम हम लोग इसके लिए यूज करते हैं। तो ये हमारा क्या चेक करेगा कि हमारी जो स्ट्रिंग है अगर उसमें हमारे नंबर्स हैं, डिजिट्स हैं या फिर हमारे अल्फाबेट्स हैं, तो आंसर क्या देते, ट्रू दे दे। अगर ऐसा नहीं तो आंसर क्या देते, फॉल्स दे देते। तो यहाँ पे देखेगा कि यहाँ डिजिट्स हैं और अल्फाबेट्स हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तो आंसर क्या आना चाहिए, ट्रू आना चाहिए। तो आंसर आ रहा है ट्रू, ठीक है। फिर आते हैं इस डिजिट पे, तो इस डिजिट, तो ये क्या चेक करता है कि मेरी जो स्ट्रिंग है उसमें डिजिट है कि नहीं। जैसे कि मान लो 1 2 3 4 5 मैंने लिखा हुआ है, तो मैं पता करना चाहता हूँ कि इसमें जो है डिजिट्स बनी है कि नहीं, डिजिट्स अंदर स्टोर है कि नहीं इस स्ट्रिंग में। तो क्या कह देगा, हाँ है, ठीक है। और मैं सेम स्ट्रिंग पे अभी थोड़े से यहाँ पे अल्फाबेट और ऐड कर दूँ। अब मैं पूछूँ कि क्या अब ये डिजिट्स हैं, ठीक है। तो अब देखो ये बोल रहा है फॉल्स, क्योंकि यहाँ पे क्या आ गए, अल्फाबेट्स आ चुके हैं। इस पीछे जो है ये इस डिजिट जो है वो फॉल्स दे रहा है, ठीक है। इस स्पेस, अब इस स्पेस क्या चेक करता है कि हमारी स्ट्रिंग में स्पेस है कि नहीं। जैसे कि अभी मान लो मैंने सिंपल ऐसे स्ट्रिंग रख दी, तो मैं पूछूं s dot is space, क्या अभी मेरी स्ट्रिंग के अंदर स्पेस है, तो कह देगा नहीं, क्योंकि मेरी स्ट्रिंग में कुछ भी नहीं पड़ा है अभी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या लिख दूँ कि एस में मैं लिख दूँ एक स्पेस, then ABC, then एक स्पेस, ठीक है। अब मैं इससे पूछूं s dot is space क्या, तो अब बोल देगा फॉल्स। अब फॉल्स क्यों बोल रहा है, क्योंकि हमारी स्पेस के अलावा यहाँ पे अल्फाबेट भी तो है। तो इस स्पेस क्या करता है, तभी ट्रू देता है जब हमारी पूरी स्ट्रिंग में सिर्फ और सिर्फ स्पेस ही हो और कुछ हो ही ना। तो अगर मैं यहाँ पे ये लिखूंगा कि स्पेस स्पेस स्पेस, अब हम लोग चेक करते हैं s dot is space, क्या एस जो है, एस स्ट्रिंग में जो कैरेक्टर्स पड़े हैं क्या वो स्पेस है, तो आप देखो दे रहा है ट्रू। तो इस स्पेस क्या करता है, चेक करता है कि अगर सिर्फ स्पेस है तभी ट्रू देगा, वरना क्या दे देगा, फॉल्स दे देगा। जैसे कि यहाँ पे फॉल्स दिया था और यहाँ पे फॉल्स दिया था, ठीक है। तो अब हम लोग बात करते हैं अपने कुछ नए फंक्शंस के बारे में, जैसे कि ये है स्वैप केस। तो स्वैप केस क्या करता है, जैसे कि मान लो मेरा एस में लिखा हुआ है, तो अब मैं क्या करना चाहता हूँ, इसका स्वैप केस करना चाहता हूँ। केस क्या होता है, uppercase lowercase. अब उसको स्वैप कर देना, उल्टा कर देना। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा s dot swap case. जो हमारी स्ट्रिंग है उसमें जितने भी कैरेक्टर्स हैं उनको देखो, अगर वो लोअर में है तो उनको अपर में बदल दो, अगर वो अपर केस में है तो उनको लोअर केस में बदल दो। तो यहाँ पे देखो सारे स्मॉल में थे, इसलिए आंसर किस में आया, सारा कैपिटल में आया। अब इसके लिए हम लोग एक और बार इसको समझेंगे। इस बार मैं एच को यहाँ कैपिटल कर देता हूँ एंड then W को यहाँ पे कैपिटल कर देता हूँ, ठीक है, एंड एंटर। और हम लोग इस चीज़ को यहाँ पे दोबारा रन करेंगे स्वैप केस को। तो देखो जो हमारा कैपिटल होगा वो स्मॉल में बदल जाएगा, जो स्मॉल होगा वो किसमें बदल जाएगा, कैपिटल में। तो स्वैप केस क्या करता है, हमारे स्ट्रिंग में अगर कोई चीज़ लोअर केस में उसे अपर केस में बदल देगा, और अगर कोई कैरेक्टर अपर केस में तो उसे लोअर केस में बदल जाएगा। तो ये हम लोग को स्ट्रिंग ऑपरेशंस पे काम आएंगे, जब हम लोग स्ट्रिंग के प्रोग्राम करेंगे तब हम लोग इन सब का बहुत ही ज़्यादा यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो अब आता है हमारा फाइंड कैल। तो फाइंड में क्या होता है कि नाम से पता चल रहा है कि फाइंड क्या करेगा कि हमारे पूरी स्ट्रिंग में जाएगा और उस कैरेक्टर को ढूंढेगा कि वो कैरेक्टर उस पर्टिकुलर स्ट्रिंग में है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, s dot find, S में ढूंढो, क्या ढूंढो, अब मुझे मान लो जैसे कैपिटल डब्ल्यू ढूंढना है, ठीक है, मैंने पूछा तो क्या आंसर देगा कि 6 इंडेक्स पे पड़ा हुआ है। देखो 0 1 2 3 4 5 एंड 6। तो s dot find ने क्या कर दिया कि इस पूरी स्ट्रिंग में गया, ठीक है, इसमें ढूंढा कि मेरा कैपिटल डब्ल्यू कहाँ पे है और उसको मुझे क्या रिटर्न कर दिया, इंडेक्स रिटर्न कर दिया, ठीक है। अब फिर यहाँ पे आता है इंडेक्स फंक्शन। तो अब यहाँ पे दो फंक्शन होता है। अब मैं यहाँ पे लिख दूँ s dot index, और अब मैं पूछूं कि भाई कैपिटल डब्ल्यू जो है वो हमारा कहाँ पे है स्ट्रिंग में, तो इसने भी देखो 6 रिटर्न किया। तो अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि अब फाइंड और इंडेक्स जब एक ही काम कर रहा है यहाँ पे, तो हम लोगों ने दो दो अलग अलग फंक्शन क्यों बताए, ठीक है। तो बिल्कुल सही बात है, आपका सोचना बिल्कुल सही है यहाँ पे कि फाइंड और इंडेक्स जो है वो बिल्कुल सेम चीज़ रिटर्न कर रहा है। यहाँ पे ये भी 6 कर रहा है, ये भी 6 कर रहा है। तो एक चीज़ यहाँ पे बहुत ही गौर करने वाली है, वो अभी हम लोग एग्जाम्पल सामने देखेंगे अभी, ठीक है। जैसे कि मुझे फाइंड करना है यहाँ पे स्मॉल डब्ल्यू, तो इतना तो हम जानते हैं कि स्मॉल डब्ल्यू तो है नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या देगा, -1 रिटर्न कर रहा है, मतलब एरर नहीं दे रहा है, ठीक है। फिर हम लोग फाइंड करते हैं इंडेक्स वाले से, इंडेक्स का यूज करके कि अब बताओ कि डब्ल्यू कहाँ पे है, तो ये क्या दे रहा है, एरर दे रहा है। तो यहाँ पे यही है हमारा डिफरेंस फाइंड और इंडेक्स में, कि जब भी हम फाइंड फंक्शन यूज करते हैं और कोई कैरेक्टर को हम लोग अपनी स्ट्रिंग में सर्च करते हैं उसके इंडेक्स के लिए, तो अगर वो कैरेक्टर हमारी स्ट्रिंग में नहीं है तो आंसर हमें फाइंड फंक्शन क्या देता है, -1। और इंडेक्स फंक्शन को अगर वो कैरेक्टर नहीं मिला तो सीधा एरर दे देता है। तो हमें अगर एरर से डील करना नहीं आता है, हमें एरर नहीं चाहिए, तो हम वहाँ पे क्या लिखेंगे, s.find, तो हमें आंसर क्या मिलेगा, -1। अगर होगा तो हमें बता देगा कि इस इंडेक्स पे, अगर वो कैरेक्टर हमारी स्ट्रिंग में नहीं होगा तो क्या रिटर्न करेगा, -1। आज हम लोग पार्ट 2 की बात करने वाले हैं। तो इसमें हम लोग के टोटल 13 यहाँ पे फंक्शंस हैं, तो इसमें एक एक करके हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले आता है हमारा रिप्लेस फंक्शन। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले अपना python आईडीएल ओपन करते हैं। तो हम लोग एक स्ट्रिंग लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये हमारी एक स्ट्रिंग है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, रिप्लेस फंक्शन यूज करना है। तो हम चाहते हैं कि जहाँ जहाँ ओ है, ठीक है, वहाँ वहाँ जेड आ जाए या फिर वहाँ पे कोई सिंबल आ जाए। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, s dot replace, हमारी स्ट्रिंग में रिप्लेस कर दो, क्या रिप्लेस कर दो, और यहाँ पे दो चीजें होंगी इनपुट, तो जहाँ हमारा ओ है, ठीक है, उसको किससे रिप्लेस कर दो, मान लो कि डॉलर साइन से, ठीक है। तो अब इसको रन करते हैं, तो देखो जहाँ जहाँ हमारा ओ होगा वो जो है किस में बदल जाएगा, डॉलर में बदल जाएगा, और हमारी पूरी स्ट्रिंग में जो हमारा ओ है वो रिप्लेस हो जाएगा हमारा डॉलर से। तो हमारी स्ट्रिंग कुछ इस प्रकार होगी। तो रिप्लेस फंक्शन कहाँ काम आता है कि जब हमें कोई एक कैरेक्टर को हटाना होता है हमारी स्ट्रिंग से और उसकी जगह कोई नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस करना होता है। अब जैसे कि मैं यहाँ पे चाहूँ कि ओ को मैं बिल्कुल ही हटा दूँ, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, ये एंड then एक स्पेस डाल दूंगा, तभी मेरा रन करेगा। तो अब ओ की जगह क्या आ जाएगा, स्पेस आ जाएगा। देखो स्पेस आ रहा है, ठीक है। तो रिप्लेस फंक्शन का मैंने काम आपको बता ही दिया है। तो ये तो हमारा था पहला फंक्शन। फिर आता है हमारा दूसरा फंक्शन जो कि है स्प्लिट। देखो स्प्लिट का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है हमारी स्ट्रिंग में, ठीक है। जैसे कि हमारी ऊपर एक स्ट्रिंग लिखी हुई यूथ नेशन कोडर्स, ठीक है। हम लोग को क्या करना है, इस स्ट्रिंग को लिस्ट में बदलना है। तो अब हम इसको लिस्ट में कैसे बदलेंगे, यहाँ पे लिखेंगे s dot split, हमारी स्ट्रिंग को स्प्लिट कर दो। स्प्लिट करना मतलब तोड़ देना, कुछ भागों में तोड़ने को स्प्लिट कहते हैं। तो मैंने कैसे स्प्लिट किया, एक स्पेस से, जहाँ जहाँ स्पेस होगी वहां से हमारी स्ट्रिंग को तोड़ दो और उतना पूरा पार्ट उठा के लिस्ट में रख दो। तो पहले यूथ YOUTH youth, और जहाँ स्पेस मिला तो यूथ को उठाया और हमारी लिस्ट में फेंक दिया। उसके बाद NATION nation, उसका दोबारा स्पेस मिला तो नेशन को उठाया और फिर रख दिया। तो ये हमारा काम होता है स्प्लिट का। तो स्प्लिट क्या करता है कि हमारी जो भी स्पेस सेपरेटेड जो हमारे वर्ड्स हैं उनको क्या करेगा, एक लिस्ट में अलग अलग करके रख देगा, ठीक है। अब इसके लिए मैं आपको एक और एग्जांपल दूंगा कि जैसे मैं मान लो ए नाम की मेरी एक स्ट्रिंग है, ठीक है, इसमें लिखा हुआ है YOUTH, then ये डैश बना हुआ है, then NATION, then dash बना हुआ है, and then CODERS youth nation coders इस तरह से लिखा हुआ है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि अब मुझे इसमें स्प्लिट लगाना है, तो अब मैं इसको स्प्लिट कैसे करूँगा, तो मैं यहाँ क्या लिखूंगा S dot, अब यहाँ S नहीं है A है, तो A dot A को स्प्लिट करो। अब मुझे क्या करना है, यूथ अलग रखना है, नेशन अलग रखना है, कोडर्स अलग रखना है। तो इसके लिए मुझे इसको किससे स्प्लिट करना पड़ेगा, तो स्प्लिट के अंदर हम लोग वो कैरेक्टर पास करते हैं जो कि यहाँ पे हमारे वर्ड्स के बीच में आ रहा है। तो यहाँ पे देखो ये यहाँ पे डैश साइन है, तो अगर मैं इसके अंदर डैश यहाँ पे ऐसे लगा दूँ तो अब ये क्या करेगा कि जहाँ इसको डैश मिलेगा उसके पहले के जितने भी वर्ड्स हैं उनको उठा के एक जगह रख देगा, लिस्ट में पहले इंडेक्स पर रख देगा, फिर दूसरे को उठाएगा उसको लिस्ट में रख देगा, फिर उसको उठाएगा फिर उसको लिस्ट में रख देगा, समझ रहे हो। तो अब देखो, अब यूथ अलग हो गया, नेशन अलग हो गया एंड कोडर्स अलग हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज देखने वाली कि स्प्लिट क्या करता है कि एक कैरेक्टर इनपुट लेता है और वो कैरेक्टर इसको जहां जहां मिलते हैं वहां से लिस्ट को क्या करते हैं, बीच से काट देता है, तोड़ देता है, स्ट्रिंग को कट कर करके उसके जो पीस होंगे उसको उठा के लिस्ट में रख देगा। तो बस हमारा यही काम था स्प्लिट का, ठीक है। अब कभी कभी क्या होता है कि मान लो कि हम लोग यही स्ट्रिंग दोबारा लेते हैं, ठीक है, अपनी इसमें स्पेस सेपरेटेड था, मैं यहाँ पे लिखता हूँ s dot split, तो मैंने स्प्लिट के अंदर कुछ पास नहीं किया, तो देखो तब भी हमारा क्या है, यूथ अलग आ रहा है, नेशन अलग आ रहा है, कोडर्स अलग आ रहा है। तो ऐसा क्यों आ रहा है, क्योंकि हमारा देखो जो स्प्लिट होता है, अगर स्प्लिट के अंदर हम कुछ पास नहीं करेंगे तो समझ आता है अपने मन से कि यहाँ पे स्पेस से सेपरेट करना है, ठीक है। तो ये खासियत होती है स्प्लिट फंक्शन की कि अगर आपने अंदर यहाँ पे अलग से कोई कैरेक्टर नहीं दिया तो समझ जाएगा स्पेस है, स्पेस से सेपरेट करना है। और अगर आप स्पेशली कोई कैरेक्टर इसको अलग से दे रहे हैं तो वो अपना समझ जाएगा और उस कैरेक्टर के हिसाब से आपकी स्ट्रिंग को कट करके लिस्ट में रख देगा, ठीक है। तो ये काम था मेरा स्प्लिट का। फिर आता है आर स्प्लिट। अब आर स्प्लिट का काम क्या होता है, तो यहाँ पे आर स्प्लिट का काम देखते हैं। जैसे कि मेरी यही स्ट्रिंग थी यूथ नेशन कोडर्स, अब हम इसमें क्या लिखते हैं, s dot r split, r split, ठीक है। अब मुझे किसको स्प्लिट करना है, तो मैंने कह दिया स्पेस से स्प्लिट करना है, कॉमा कितनी बार स्प्लिट करना है, तो मैंने कह दिया एक बार स्प्लिट करना है। तो वहाँ क्या आ रहा है, यूथ नेशन, और फिर क्या आ रहा है, कोडर्स अलग आ रहा है, ठीक है।
तो ये तो था मेरा काम आर स्प्लिट का। ये क्या करता है, एक हमसे सिंबल इनपुट लेगा, ठीक है, और एक नंबर इनपुट लेगा कि उसको कितने टाइम्स कट करना है बीच से, ठीक है, स्ट्रिंग को। तो अब आता है मेरा स्प्लिट लाइंस। तो स्प्लिट लाइंस, इससे नाम से पता चल रहा है कि जैसे मेरी कोई स्ट्रिंग है वो मल्टीपल लाइंस में लिखी हुई है। जैसे कि मान लो मेरे पास एक स्ट्रिंग है यहाँ पे, अब जब मल्टीपल लाइन में हम लोग किसी स्ट्रिंग को लिखते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, ट्रिपल डबल कोट्स के अंदर इसे रख देते हैं, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, यहाँ बोला s dot split lines, तो मेरी जो स्ट्रिंग है उसमें उसको लाइंस के हिसाब से स्प्लिट कर दो, अगर लाइन चेंज है तो वहाँ से कट मार दो, ठीक है। फिर मैंने कहा इसी को जो है आप प्रिंट कर दो, तो मैंने इसको क्या करा, प्रिंट कर दिया, ठीक है। अब मैं इसको रन करता हूँ तो इसको सेव करना पड़ेगा, तो मैं डेस्कटॉप में इसको सेव करता हूँ स्प्लिट लाइन नाम से एंड then save. तो इसको देखते हैं, रन करते हैं, तो यहाँ पे देखो अलग अलग आ रहा है, यूथ अलग आ रहा है, नेशन अलग आ रहा है एंड कोडर्स अलग आ रहा है। तो यहाँ पे ऐसा क्यों आ रहा है ये चीज, तो क्योंकि मैंने क्या करा है, यहाँ पे स्ट्रिंग जो है वो अलग अलग लाइन में लिखी है, मल्टीपल लाइंस में लिखी है, और ये क्या करता है, स्प्लिट लाइंस मल्टीपल लाइंस में जो है वो स्ट्रिंग को कट करता है। जैसे ही यहाँ पे दूसरी लाइन पे आएगा तो वो क्या कर देगा, उस जगह से कट कर देगा हमारी स्ट्रिंग को और उसको उठा के कहाँ रख देगा, लिस्ट में रख देगा, ठीक है। तो ये तो काम था मेरा स्प्लिट लाइंस का। फिर आता है मेरा ज्वाइन। अब ज्वाइन का क्या काम है, आप यहाँ पे ये देखो, जैसे कि मेरे पास एक लिस्ट है, जैसे कि अभी हमने यही लिस्ट हमारा आंसर आ रहा था, इसी को मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पे एंड then paste करता हूँ और मैं इसे एंटर करता हूँ। एक मेरी लिस्ट है एल नाम की, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे कोई कह दे कि लिस्ट में जितने भी आपके यहाँ पे वर्ड्स पड़े हैं आपको इनको जोड़ना है, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, ज्वाइन, और ज्वाइन किसे करना है, एल को, ठीक है। अब इन डबल कोट्स का मतलब क्या है, अगर मैं इसको अभी रन करता हूँ तो यूथ के साथ यहाँ पे बिना स्पेस के आएगा नेशन, फिर बिना स्पेस के आएगा कोडर्स, मतलब तीनों वर्ड जो है एक साथ जुड़ के आएंगे। तो अब मैं इसको रन करूँ, देखो यूथ नेशन कोडर्स इस तरह से आ रहा है, ठीक है। और अगर मुझे क्या करना है, इनके बीच में एक स्पेस लानी, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक स्पेस पास कर दूंगा। तो अब मैं इसको अगर रन करूँगा तो देखो एक स्पेस आ गई। अब मैं यहाँ पे स्पेस की जगह क्या कर सकता हूँ, कोई सिंबल भी पास कर सकता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्वेश्चन मार्क यहाँ पास किया, तो क्वेश्चन मार्क पास करूंगा तो इन सब के बीच में क्वेश्चन मार्क से सेपरेट हो जाएगा। तो ये ज्वाइन फंक्शन क्या करता है कि अगर कोई हमारी लिस्ट है, ठीक है, लिस्ट में कुछ वर्ड्स पड़े हैं, उनको निकाल के मुझे स्ट्रिंग में बदलना है, तो मैं कैसे करूंगा, ज्वाइन फंक्शन का यूज करके करूंगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है और ये हम लोग के प्रोग्रामिंग में बहुत काम आने वाला है। फिर आता है हमारा strip फंक्शन। तो strip फंक्शन का काम आता है, अब उसको देखो। जैसे कि मुझे क्या करना है, एक मैंने स्ट्रिंग ली यहाँ पे यूथ नेशन कोडर्स, ठीक है। अब मैंने क्या किया, यूथ नेशन के पहले यहाँ पे कुछ नंबर लिख दिए ऐसे, ठीक है। और फिर आखिर में भी मैंने क्या करा, कुछ बहुत नंबर लिख दिया, तो मेरी एक स्ट्रिंग हो गई। मगर अब ये क्या है, ये क्या है, अल्फा न्यूमेरिक स्ट्रिंग है, मतलब इसमें नंबर्स भी हैं, डिजिट्स भी हैं और कैरेक्टर्स भी हैं। अब मैं चाहता हूँ कि यूथ नेशन कोडर मुझे आंसर में मिले और जितने भी कैरेक्टर्स हैं सब, जितने भी नंबर्स हैं सारे हट जाएं। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, s dot strip, strip का मतलब होता है छांटना। अब मुझे किसको छांटना है, मतलब किन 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 को छांट के हटाना है, डिजिट्स को। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो 1 से लेकर 9 तक कहीं भी कुछ मिलता है इस स्ट्रिंग में तो उसको हटा दो, बाकी चीजें हमें आंसर में दे दो। तो अगर मैं इसको देखूंगा तो मुझे आंसर क्या आ रहा है, यूथ नेशन कोडर्स। तो हमारे strip फंक्शन का काम क्या होता है, हमारी कोई भी स्ट्रिंग है उसमें क्या करेगा कि जो पर्टिकुलर हमने strip फंक्शन के अंदर यहाँ पे कुछ स्ट्रिंग पास करी है, अगर ये उसको मिल जाते हैं वहाँ पे कैरेक्टर्स हमारी ओरिजिनल स्ट्रिंग में तो उनको हटा देगा, ठीक है। तो ये तो काम था हमारा strip का। फिर आता है एल strip. अब एल strip का काम क्या है, यहाँ पे देखो, तो ऐसे इनपुट में हम लोग strip लगा सकते हैं अगर चाहें तो। क्या करेगा, ये इतना पार्ट हटा देगा, यूथ नेशन कोडर आंसर मिल जाएगा। अगर हम लोग उसको क्यों यूज करें जब हमारे पास एक और फंक्शन है, क्या है, एल strip नाम का। तो एल strip क्या करता है, लेफ्ट साइड पे जो भी कैरेक्टर्स मिलेंगे उनको हटा देगा। तो अब मैं हटाना चाहता हूँ डिजिट्स को, अगर ऐसी डिजिट्स पाई जा रही है हमारी स्ट्रिंग में तो उनको हटा दो, तो हमें आंसर मिल जाएगा यूथ नेशन कोडर्स। ऐसे ही हमारा आर strip होता है, तो मेरा अगला आर strip ही है यहाँ पे। तो आर strip को कैसे यूज करेंगे कि मान लो जैसे कि मेरी अब यही वाली स्ट्रिंग थी और इस बार मैं क्या करता हूँ, शुरुआत की ये सब चीजें हटा देता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लिखूँ, क्या लिखूँ, S dot R strip, right side पे strip कर दो, और किसको हटाना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, अगर कोई नंबर मिले तो उसे हटा दो, ठीक है। अब मैंने कहा तो भी मेरा वही आंसर आ रहा है। तो यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि तीन केस होते हैं, या तो आपकी स्ट्रिंग होगी जिसमें आगे भी नंबर्स होंगे और उसके पीछे भी नंबर्स होंगे, ठीक है। तो अगर आपको आगे और पीछे दोनों साइड नंबर्स हैं उनको एक साथ हटाना है तो वहाँ पे आप क्या लिखोगे, strip लिखोगे, ठीक है। अगर आपके जो डिजिट्स हैं या फिर मान लो आपका कुछ भी कैरेक्टर जो आपको हटाना है वो आपके लेफ्ट साइड पे है, अगर लेफ्ट साइड पे है तो आप क्या लिखोगे, एल strip. और अगर वही सब हटाने वाली चीजें राइट साइड पे है तो वहाँ क्या लिखोगे, आर strip. और अगर दोनों साइड है तो आपका strip फंक्शन तो यहाँ पे है ही है, ठीक है। तो ये तीन एग्जाम्पल थे हमारे strip के, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि हमें कुछ कैरेक्टर्स स्पेशली हटाने होते हैं हमारी स्ट्रिंग से, तो वहाँ पे हमारा ये सब काम आता है, ठीक है। फिर आता है सेंटर। अब सेंटर जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है स्ट्रिंग में। ये क्या करता है, एक नंबर इनपुट लेगा और फिर एक कैरेक्टर इनपुट लेगा। अब जैसे कि मान लो कि मेरे पास एक स्ट्रिंग है एस नाम की, ठीक है, इसमें लिखा है YNC, ठीक है। अब मैं क्या लिखूँ, एस डॉट सेंटर, एस में क्या करो, सेंटर पे ला दो, एस को जो है एस स्ट्रिंग को सेंटर पे ला दो, और इसमें टोटल कितने कैरेक्टर होने चाहिए, मैंने कहा 10 होने चाहिए, ठीक है, कॉमा। अब इसको सेंटर पे लाते समय अभी मान लो मैं यहाँ कहता हूँ स्पेस से सेपरेट कर देना, ठीक है। तो अगर मैं इसे रन करूंगा तो आंसर क्या आएगा, यहाँ पे 10, देखो 10 ब्लॉक बन जाएंगे। अब उन 10 ब्लॉक में जो YNC है ये बीच में सेंटर में आ जाएगा और बाकी देखो स्पेस से सेपरेट हो जाएंगे। अगर मैं यहाँ पे स्पेस ना लगा के यहाँ पे मैं डैश लिखना चाहूँ तो जितनी भी YNC के अगल बगल जो जगह है, जो ब्लॉक्स बने हैं, 10 ब्लॉक बने हैं टोटल, इन 10 ब्लॉक में जितने भी अगल बगल जाए वहाँ पे क्या हो जाएगा, डैश साइन आ जाएगा।
ठीक है। तो सेंटर का काम क्या होता है, हमारी स्ट्रिंग को उठाता है और उसको सेंटर पे रख देगा। अब सेंटर पे किसके रखेगा, तो हमें बताना पड़ता है कितने टोटल नंबर ऑफ ब्लॉक्स हैं। अब जैसे मान लो क्या 4 ब्लॉक हैं और हमें कोई 2 लेटर जो है वो रखने हैं, तो इन दो बीच वाली जगहों पे जो है 2 लेटर आ जाएंगे और इधर साइड स्पेस आ जाएगा, इधर साइड स्पेस आ जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे हो रही है, सेंटर का काम होता है हमारे किसी भी स्ट्रिंग को बीच में लाना। ये इनपुट क्या लेता है, एक नंबर इनपुट लेता है, जैसे 10 है। अब मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, इसकी जगह 20 डाल सकता हूँ, तो 20 ब्लॉक्स बन जाएंगे और इसके बाद जो है वो YNC जो है उन 20 के बीच में आ जाएगा और उसके बाद बाकी जगहों पे डैश साइन लग जाएगा। देखो तो अभी क्या है 20 ब्लॉक्स हैं यहाँ पर। तो सेंटर का काम होता है हमारी स्ट्रिंग को बीच में लाना, सेंटर पे लाना, ठीक है। फिर आता है हमारा एलजस्ट। अब एलजस्ट का काम क्या होता है, लेफ्ट जस्टिफाइड, मतलब लेफ्ट साइड पे ले आना। अब अगर हम इसको रन करेंगे तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, s dot एलजस्ट, और हमें क्या करना है, लेफ्ट साइड पे एडजस्ट करना है। तो मैं लिख दूंगा 10 कॉमा, हमें सेपरेट किससे करना है, इस साइन से। तो देखो जो मेरा स्ट्रिंग होगी वो सबसे लेफ्ट साइड चली जाएगी, लेफ्ट साइड पे एडजस्ट हो जाएगी जाके, ठीक है। और बाकी जितने भी ब्लॉक्स होंगे वहां पे क्या आ जाएगा, डैश साइन आ जाएगा। तो बाकी कितने ब्लॉक्स हैं टोटल, हमें नंबर ऑफ ब्लॉक्स बताने पड़ते हैं कि 10 ब्लॉक है टोटल, 10 ब्लॉक है, ठीक है। जो हमारा स्ट्रिंग होगा उसको सबसे लेफ्ट में फेंक दो जाके, तो लेफ्ट में वो होगी, फिर बाकी जगहों पे किससे भर जाएंगी जगह, डैश से, ठीक है। अब ऐसे ही हमारा आरजेस्ट होता है, तो हमारा अगला आरजेस्ट है यहाँ पे, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे कि इस चीज़ को यहाँ कॉपी करते हैं और यहाँ पे इसकी जगह लगा देते हैं आर। तो आरजेस्ट क्या करेगा, हमारी स्ट्रिंग को उठा के सबसे राइट में फेंक देगा, इसका जितने भी खाली डिब्बे होंगे वहाँ पे क्या भर देगा, डैश का साइन। तो अब इसको देख लेते हैं, देखो हमारी स्ट्रिंग जो है सबसे राइट हैंड साइड पे आ गई है, ठीक है। तो ये काम था मेरा एलजस्ट और आरजेस्ट का। फिर आता है स्टार्ट्स विद str। अब इसको यहाँ से कॉपी करते हैं, यहाँ पे करते हैं पेस्ट। तो अगर मुझे जानना है कि मेरी स्ट्रिंग जो है वो स्टार्ट हो रही है किसी कैरेक्टर से या फिर किसी वर्ड से, जैसे कि अभी मेरी स्ट्रिंग में क्या पड़ा, YNC पड़ा है, तो मैं इससे पूछना चाहता हूँ क्या मेरा स्ट्रिंग Y से शुरुआत हो रही है क्या मेरी स्ट्रिंग की, तो ये बोलेगा ट्रू, हाँ हो रही है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि क्या Y और N से शुरुआत हो रही है, तो ये क्या बताएगा कि हाँ। अब मैं इससे बोलूँ क्या YNZ से शुरुआत हो रही है, या फिर मैं यहाँ बोल दूँ क्या YZ से शुरुआत हो रही है, तो क्या बोलेगा फॉल्स, मतलब नहीं हो रही। तो स्टार्ट विद क्या बताता है कि हमारी स्ट्रिंग में पर्टिकुलर कैरेक्टर या फिर कोई सब स्ट्रिंग, क्या हमारी ओरिजिनल स्ट्रिंग उन कैरेक्टर या उन सब स्ट्रिंग से शुरुआत हो रही है उसकी हमारी स्ट्रिंग की, तो वो हमें ट्रू या फॉल्स में आंसर देता है। फिर आता है एंड्स विद। अब एंड्स विद का भी सेम काम होता है। अब हम इसको क्या करते हैं, यहाँ स्टार्ट्स की जगह क्या लिख देंगे, एंड्स। तो क्या हमारी स्ट्रिंग एंड हो रही है, जैसे हमारी सी पे एंड हो रही है, ठीक है, YNC। तो अगर हम यहाँ पे सी लिखेंगे तो इसका मतलब ये हमें बताएगा ट्रू देगा, क्योंकि देखो हमारी जो YNC है वो सी जो है आखिरी हमारा राइट साइड पे एंड हो रहा है, ठीक है। अब मैं इससे बोलूँ कि क्या हमारा स्ट्रिंग एंड हो रहा है कैपिटल जेड से, तो ऐसा तो नहीं है, तो क्या देगा फॉल्स। तो इस तरह से हम लोग स्टार्ट विद और एंड विद का यूज करते हैं, ठीक है।